शेयर की ताजा खबरे देखने के लिए इन्वी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले महापौर संदीव जोशपर हुए जानलेवा हमले की जाँच अब स्टेट CID को सोफी गई है साथ मैने पहले हुई इस वारदात में अब तक कोई आरूपी पकड़ा नहीं गया इसलिए अब ग्रियो मंतरा ले ने डिजी सूबर जायसवाल को प्रकन की जान CID को सोफने के आदिश दिये है शीत सतरा के दावरान 17 दिसम्बर को जोशी अपने परिवार के साथ चादी के वर्षगाट का जश्ट मना ने पारिवारिक सदस्यों और दोस्तों के साथ जामठा के रसरण्यन धाबे पर गये थे देर राज साथ गाड़ियों में सभी वापस लोड रहे थे इसी दावरान बाइक पर सवार हेलमेट पैने दो हमलावरों ने जोशी की गाड़ी पर अंदा धुन्द फाइरिंग की थी इसमें से चार गोलिया जोशी की गाड़ी पर लगी थी बाउजिद इसके कोई आरूपी पुलिस के हाथ नहीं लगा और न कोई क्लिव पुलिस को अभी भी मिला है प्रकरन की गंबिरता को देखती वे ग्रोमंत्री अनिल देश्मुक ने डीजी सुबोज जायस्वाल से चर्चा की शहर पुलिस के हाथ कोई सुराग नहीं लगने के कारण जांच CID को सोपने का निर्ने लिया गया अब क्राइम ब्रांच ने FIR, CDR अब तक लिये गए स्टेट्मेंट और प्रकरन से जुड़े सभी दस्तावे CID को सोप दिये है अब देखना यह हुगा कि CID की जाच में क्या जानकरी सामने आती है कैमरेपरसन विरेंद्र खोबरागड के साथ संजय मीरे इनबीसेन नियूज नागपूर